आज की जो रेसिपी है ना, बिल्कुल मुँह में घुल जाने वाली छोटी छोटी फेस्टिवल में या कोई भी सेलिब्रेशन में ना बनाकर इसको एंजॉय कर सकते हैं। बस दस मिनट में बन जाता है घर में आ, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए जल्दी से देखते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट हमने इस्तेमाल किया। वैसे कुछ खास में रहता भी नहीं है इंग्रेडिएंट्स। तो चलिए जल्दी से देखते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट हमने इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले ना हम यहाँ पे शुगर सिरप सिरप बनाएँगे। तो जिसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें आधा कप जितना चीनी लिया है। जितना चीनी है उतना ही पानी है। इसमें कोई तार वाला चाशनी हमें नहीं बनाना है, बस हल्का गाढ़ा होना चाहिए ताकि अच्छे से ब्रेड्स में कोट हो जाए। तो इसको खौला करना हम उबाल कर मतलब थोड़ी देर तक हम गाढ़ा करेंगे, कोई तार हमें इसमें नहीं बनाना। तो ये चाशनी रेडी हो गया, अब इसे साइड रख देंगे और उसके बाद लेंगे एक मोटे तले का कढ़ाई और उसमें डालेंगे एक लीटर जितना दूध। इसे ना हमें खौलाकर बिल्कुल एक चौथाई जितना बच जाए ना तब तक इसे हमें खौलाते रहना है और बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। थोड़ा सा जैसे उबाल आ जाए, इसमें दो बड़ा चम्मच एक चौथाई कप जितना मैंने इसमें अमूल का पाउडर इस्तेमाल किया, कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और अच्छे फ्लेवर और एसेंस के लिए ना थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच छोटे चम्मच से इलायची का पाउडर इस्तेमाल किया है। अब इसे हम लगातार चलाते रहेंगे और साइड में जो मलाई आ जा रहा है ना, इसे भी दूध में मिलाते हुए हम मिक्स कर देंगे। तो इसे तब तक हमें खौलाना है जब तक कि एक चौथाई पार्ट ना बच जाए, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर हो जाएगा। तो बस वही वाला टेक्सचर हमें चाहिए। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे ना इसी तरह से लगातार चलाते हुए खौलाते रहेंगे और मिक्स करते जाएँगे जो भी मलाई साइड में आ रहा है। तो ये देख सकते हैं कि कितने अच्छे से ये हमारा दूध जो है ना एक चौथाई पार्ट बच गया, बहुत अच्छा क्रीमी टेक्सचर भी इसका आया है। तो बस फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो इसे भी अभी हम रख देते हैं साइड में। तो ये दूध हमारा जो है ना बिल्कुल तैयार हो चुका है, अभी काफ़ी गर्म है। उसके बाद हम लेंगे ब्रेड स्लाइस। ब्रेड स्लाइस कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाँ, इसकी जगह पे ना रस्क टोस्ट जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं घर में, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिर ये ये वाला प्रोसेस आप स्किप कर सकते हैं अगर तो रस्क का इस्तेमाल कर रहे हैं। ब्रेड स्लाइस को इस तरह से आधे आधे पार्ट्स में कट कर लेंगे। कोई भी ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद मैंने लिया एक पैन, यहाँ पे ना ये ब्रेड्स को हम शैलो फ्राई करेंगे। तो बिल्कुल रस्क जैसा दिखने लग रहा है। तो बस ये पार्ट को स्किप करके रस्क का भी डायरेक्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये वाले को ना अभी हम शैलो फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। डीप फ्राई भी कर सकते हैं, मगर कम तेल में हम इसे शैलो फ्राई कर लेंगे और फ्लेम को मीडियम पे ही रखेंगे। आँच जो है ना उसे मीडियम पे रख के हम इसे शैलो फ्राई इस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से ना उलटते पुलटते हम इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे।
तो बहुत ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स का भी इस्तेमाल नहीं होता, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आप दिवाली आने वाला है, बहुत सारे गेस्ट आते हैं घर में, तो ये ज़रूर से आप बनाकर सर्व कर सकते हैं। ठंडा ठंडा सर्व करेंगे तो ये और बहुत ज़बरदस्त लगता है। तो बिल्कुल ये कलर आने तक हम इसे शैलो फ्राई करेंगे उलटते पुलटते। ये हमारा रेडी हो गया फर्स्ट बैच। और जितना भी करना है ना वो बैचेस में एक साथ ही इसको इसको हम शैलो फ्राई करके रख लेंगे। तो ये फर्स्ट बैच हो गया, बाकी सारा बचा हुआ भी ना इसी तरह से हम शैलो फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये सारा मैंने कर लिया है, इसे भी साइड में एक छलनी में निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो निकल जाएगा। और ये देख सकते हैं दूध भी ना हमारा बहुत अच्छे से ठंडा हो गया, गाढ़ा भी हो गया, ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा हो गया। और उसके बाद ये भी मैंने रख दिया था तेल करने के लिए, तो जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो हट गया। और चाशनी को ना यूज़ करने से पहले एक बार ही हम इसको हल्का सा बिल्कुल गर्म कर लेंगे ताकि ना ये अंदर तक सोख हो जाए ब्रेड्स में। तो डालने से पहले, ब्रेड्स डालने से पहले हल्का सा बिल्कुल गर्म कर लेंगे। उसके बाद एक एक करके इसे चाशनी में हम डिप कर देंगे जो भी ब्रेड्स को हमने शैलो फ्राई करके रखा है। और इसे भी हम ना इस तरह के स्टेनर में निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा चाशनी होगा वो छन जाए। एक बड़े से बोल में रख देंगे तो एक्स्ट्रा चाशनी इसमें से हट जाएगा। तो बाकी सारा भी इसी तरह से हम शुगर सिरप में डालते जाएंगे, डिप करेंगे और इसे फिर से छलनी में स्टेन कर लेंगे, निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा सिरप होगा ना शुगर सिरप वो हट जाए, निकल जाए। और उसके बाद हम लास्ट में इसके ऊपर से जो दूध हमने बनाकर रखा है ना वो डालेंगे। चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर फेसबुक से देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही मस्त वाली ज़बरदस्त वाली रेसिपी है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ढेर सारा फेस्टिवल है अभी चल रहा है। उसके बाद इसको गार्निश कर देंगे हम इस तरह के ड्राई फ्रूट से। आपको जो भी पसंद है उस तरह से इसको गार्निश करें, सर्व करें, प्लेटिंग करें। और ठंडा ठंडा सर्व, सर्व करेंगे तो ये और भी बहुत ज़बरदस्त लगता है खाने में। तो ये मेरी प्लेटिंग हो गई और ढेर सारा देख सकते हैं कितना ढेर सारा बन के तैयार भी हो जाता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching, enjoy.